Hey everyone, welcome back, welcome back to the YouTube channel of RADHIKA CLASSES। तो भाई आज हम डिस्कस करने वाले हैं मैथ्स के पेपर के बारे में, जो हमारा क्लास 12 मैथमेटिक्स का पेपर होने वाला है उसके बारे में भी कौन-कौन से टॉपिक आपके पेपर में आने वाले हैं और उसके बाद आप लोग 80 आउट ऑफ 80 स्कोर कर सकते हो अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम्स के अंदर। तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। अब अगर हमने पिछले ईयर के पेपर की एनालाइज, एनालाइज करने के बाद ये टॉपिक्स को निकाल के देखा भी ये टॉपिक्स हर पेपर में आ रहे हैं, तो यार these are the most important topics. इसके बाद आपके 80 आउट ऑफ 80 आने से कोई नहीं रोक सकता। बस इन टॉपिक्स की थोड़ी ज्यादा प्रैक्टिस करके जाना, इन टॉपिक्स के थोड़े ज्यादा पीवाईक्यूज लगा के जाना और जितना हो सके उतने इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना। तो भाई आज हम डिस्कस करने वाले हैं इसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। ये जो पेपर एक्सपोज की बात की जा रही है, ये लास्ट ईयर के पेपर को एनालाइज करके हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कौन से टॉपिक आपके क्लास 12th Mathematics के अंदर इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और कौन-कौन से टॉपिक आपके पेपर में डेफिनेटली आने वाले हैं, ये हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को सबके साथ शेयर जरूर कर देना ताकि उनको भी पता लग जाए भी कौन से टॉपिक आपके पेपर में आने वाले हैं और वो लोग उन टॉपिक्स को बढ़िया तरीके से प्रिपेयर कर सके और अपने पेपर के अंदर 80 आउट ऑफ 80 स्कोर कर सके। तो भाई आज, अ, पहले डिस्कस करते हैं। देखो यार, अब सबसे पहली बात तो यार आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसका नाम RADHIKA CLASSES है, जिसके ऊपर सारे नोट्स, सारे लिंक्स, सारी अपडेट शेयर की जाती है। और टेलीग्राम ज्वाइन करने का यह फायदा रहेगा, आपको प्रॉपर नोट्स मिलते रहेंगे, प्रॉपर, अ, वीडियोस के लिंक्स मिलते रहेंगे, प्रॉपर शेड्यूल मिलता रहेगा, किस टाइम पे लाइव क्लास होने वाली है, कौन सी वीडियो कब आने वाली है, ये सारा कुछ आपको पता लगता रहेगा। और इनकेस अगर कोई क्लास कैंसिल भी होती है तो उसका अपडेट भी आपको मिलता रहेगा। अब बात करता हूं यार, हम अब आज से पीवाईक्यू शुरू करने जा रहे हैं मैथमेटिक्स के हमारे एक न्यू चैनल पे जिसका नाम है RADHIKA CLASSES MATHS। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। आज हम फर्स्ट चैप्टर के पीवाईक्यूज करने वाले हैं जिसका नाम है रिलेशन एंड फंक्शन, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं। उनमें से किसी भी चैप्टर के पीवाईक्यूज को मिस मत करना। आज के इस सेशन में, मतलब जो आज का हमारा सेशन होने वाला है उसके अंदर हम बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो भाई इस चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए, जाओ फटाफट से सब्सक्राइब करो और सब्सक्राइब करने के बाद उसकी, अ, नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना ताकि जब भी क्लासेस की क्लास का मतलब लाइव क्लास हो आपको अपडेट मिल जाए और आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। अब बात करते हैं चैप्टर नंबर 1 से। हमारा जो चैप्टर नंबर 1 है वो है रिलेशन फंक्शन। रिलेशन फंक्शन से क्या क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है, इक्विवेलेंस रिलेशन निकालना एक ऑर्डर्ड पेयर का। ऑर्डर्ड पेयर मतलब ए बी और सी डी का। अ, अगर एनसीईआरटी से आउट ऑफ एनसीईआरटी बात करूं, एनसीईआरटी आपको आनी चाहिए। अगर आपने 80 आउट ऑफ 80 स्कोर करने हैं तो एनसीईआरटी का हर एक क्वेश्चन, हर एक एग्जांपल आपको आना चाहिए। उसके बाद जो बाहर से चीजें इंपॉर्टेंट होने वाली है, that is equivalence relation of ordered pair. Ordered pair पे जो इक्विवेलेंस रिलेशन लगता है और जो बाइजेक्टिव फंक्शन बनता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, ये सारी क्वेश्चंस आपको आज क्लास के अंदर कराए जाएंगे। हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन का bijective function, equivalence relation of that ordered pair A B, A comma B और सी कॉमा डी पे जो रिलेशन लगता है उसका ऑर्डर्ड पेयर डिस्कस करने वाले हैं। फिर आईटीएफ से इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से आपका प्रिंसिपल वैल्यू फंक्शन और सब्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन, ये दो तरीके के क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं अभी ये, अ, किस तरीके से प्रिंसिपल वैल्यू फंक्शन और सब्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन आप लोग सॉल्व कर सकते हो। सारे, सारे चैप्टर्स के पीवाईक्यूज आएंगे।
और मैथ्स में पीवाईक्यूज के साथ साथ आपका कंसेप्ट भी रिवाइज कराया जाएगा। और कंसेप्ट रिवाइज कराने का मतलब आपके वन शॉट और पीवाईक्यूज एक मतलब काइंड ऑफ दोनों एक साथ कवर किए जाएंगे। अब चैप्टर नंबर थ्री मैट्रिसेस की बात करूं तो ट्रांसपोज और सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, इसका सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। फिर चैप्टर नंबर फोर्थ की बात करता हूं डिटर्मिनेंट्स, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है properties of determinants and adjoint. Adjoint की प्रॉपर्टीज, एडजॉइंट का डिटर्मिनेंट क्या होता है, एडजॉइंट कैसे निकालते हैं, और उसके बाद properties of adjoint, properties of inverse, ये सारा कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन जो आपकी एक्सरसाइज 4.6 है, जिसके अंदर हमने तीन इक्वेशन दे रखी है, उसको मैट्रिसेस मेथड से सॉल्व करना है, वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। Chapter number five continuity and differentiability, यहां से कैलकुलस शुरू होता है। आपको पता है कैलकुलस एक बहुत बड़ा मेजर पोर्शन कैरी करता है मैथ्स के अंदर। तो ये कैलकुलस की बात करूं तो इसके अंदर यार चैप्टर नंबर फाइव में से सबसे पहले आने वाला है हायर ऑर्डर डेरिवेटिव, मतलब आपको जब एक फंक्शन को एक से ज्यादा बार डेरिवेटिव करना होता है तो वो क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। दूसरी बात आती है पैरामेट्रिक फंक्शन की। पैरामेट्रिक फंक्शन जब ए, जो एक्स और वाई है किसी तीसरे वेरिएबल पर डिपेंड करते हैं तो उनका डबल डेरिवेटिव का question most of the exam के अंदर देखा गया जब आपको पैरामेट्रिक फंक्शन का डबल डेरिवेटिव करना होता है। फिर उसके बाद लॉगरिथमिक डेरिवेटिव, जब एक पावर में वेरिएबल आ जाता है तो लॉग लेके डिफरेंशिएशन करते हैं, यू और we let करते हैं, ये वाले क्वेश्चंस बहुत ज्यादा है भाई यार, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। इन तीन में से एक क्वेश्चन, इन तीन टॉपिक्स में से एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम्स के अंदर होगा। फिर उसके बाद चैप्टर नंबर सिक्स की बात करता हूं, application of derivative, increasing decreasing function से एक क्वेश्चन आने वाला है जो मैक्सिमम और मैक्सिमम जहां तक मुझे लगता है दो मार्क्स कैरी करेगा। और उसके बाद मैक्सिमम मिनिमा से केस स्टडी आने वाली है। अच्छा, अगर मैक्सिमम मिनिमा से केस स्टडी आने वाली है ना, तो हम आपको मैक्सिमम मिनिमा से मैक्सिमम क्वेश्चन केस स्टडी के प्रैक्टिस कराएंगे, ज्यादा कुछ प्रैक्टिस नहीं कराएंगे। फिर उसके बाद चैप्टर नंबर सेवन इंटीग्रल्स की बात कर रहा हूं। इंटीग्रल्स में mainly partial fraction, by parts, properties of definite integral, इन तीन टॉपिक से एक एक्सपेक्टेड क्वेश्चन 101% है, या तो पार्शियल फ्रैक्शन का क्वेश्चन या बाय पार्ट्स का क्वेश्चन या फिर आपका प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल, और इनमें से सबसे ज्यादा चांसेस है प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल के क्वेश्चन आने के। तो भाई ये टॉपिक्स छोड़ के मत जाना, these are the diamond topics, these are the most expected topics जिससे पेपर में क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और ऐसे कोई हवा में बातें नहीं कर रहा हूं, पिछले साल के पेपर उठा के देख लो, जितने भी पिछले साल के पेपर हुए हैं उनके अंदर ये टॉपिक्स आपको मिलेंगे, डेफिनेटली मिलेंगे, क्योंकि हमारे पिछले साल की सारी एनालिसिस के बाद ये सारे टॉपिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो इनको मिस मत करना और जितना हो सके वीडियो को शेयर कर देना। अगर आपको लग रहा हो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक कर देना, अगर नहीं भी करोगे तब भी काम चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बट शेयर करना ना भूलना, ठीक है। अब इसके बाद बात करूंगा chapter number eight, application of integral. यार बहुत छोटा सा चैप्टर है, अगर बहुत छोटा सा चैप्टर है ना तो आपको इस चैप्टर के अंदर से कुछ इंपॉर्टेंट बताने की जरूरत नहीं है, आपको ये कंप्लीट चैप्टर, पूरा कंप्लीट चैप्टर करना होगा। चैप्टर नंबर नाइन की बात करता हूं, डिफरेंशियल इक्वेशन। इसके अंदर इंपॉर्टेंट रहने वाला होमोजीनियस इक्वेशन और लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, इन दोनों में से भी एक क्वेश्चन आने की गारंटी ले रहा हूं। होमोजीनियस और लीनियर में से एक क्वेश्चन जरूर आएगा। अगर आप दो एक्सरसाइज करके जा रहे हो तो आपके चार नंबर पक्के हो रहे हैं। होमोजीनियस और डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे सॉल्व होती है।
चैप्टर नंबर टेन वेक्टर्स की बात करता हूं, ये थोड़ा सा टेढ़ा चैप्टर है। टेढ़ा चैप्टर क्यों? क्योंकि इसके अंदर आपको लगभग सब कुछ पढ़ना पड़ता है, लेकिन फिर भी मैंने डिफरेंशिएट कर दिया स्केलर और क्रॉस प्रोडक्ट। इनके जो क्वेश्चन है ना, जो आप मिसलेनियस के आखिरी के पांच सात क्वेश्चन देखते हो, miscellaneous exercise NCERT miscellaneous exercise के आखिरी के पांच सात क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। पीवाईक्यूज के अंदर मैक्सिमम क्वेश्चन उन कंसेप्ट पे बेस्ड है भाई, वो जो पांच सात क्वेश्चन आपके लिए मिल रहे हैं, तो उन क्वेश्चंस को जरूर कर लेना, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। फिर चैप्टर नंबर इलेवन की बात करता हूं, जिसका नाम है three dimensional geometry. Three dimensional geometry में एक क्वेश्चन जो एनसीईआरटी से बाहर आता है, that is image का क्वेश्चन, फुट ऑफ परपेंडिकुलर का क्वेश्चन, इंटरसेक्टिंग लाइन का क्वेश्चन, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का क्वेश्चन। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस एक एनसीईआरटी कंसेप्ट है, लेकिन इंटरसेक्टिंग लाइन और ये इमेज और foot of perpendicular out of NCERT थोड़ा सा चला जाता है। इसके क्वेश्चन हम आपको मैथ्स के चैनल पे कराने वाले हैं, तो जल्दी से जाओ मैथ्स का चैनल सब्सक्राइब कर दो और जितना हो सकता हो उसको शेयर कर देना, क्योंकि आपके सपोर्ट के साथ हम सारे पीवाईक्यूज बहुत जल्दी कंप्लीट करवा देंगे। चैप्टर नंबर ट्वेल्व आपको कंप्लीट करना होगा, छोटा सा चैप्टर है, कोई ज्यादा दो चार टॉपिक है यार, मतलब एक आपको ग्राफ्स बनाने हैं, उसके बाद फिजिबल रीजन फिजिबल पॉइंट्स निकाल के मैक्सिमम मिनिमा निकालना है, बहुत छोटा सा चैप्टर है, ठीक है। चैप्टर नंबर थ्री के अंदर, थर्टीन के अंदर प्रोबेबिलिटी के अंदर आपको बेस थ्योरम को बहुत अच्छे से करना होगा, और जब आप बेस थ्योरम कर रहे हो ना तो आपकी कंडीशनल प्रोबेबिलिटी और इंडिपेंडेंट इवेंट्स अपने आप हो जाएंगे। तो मैं तो ये बोलूंगा यार, बेस थ्योरम अगर आपको आती है ना तो आपको कंप्लीट प्रोबेबिलिटी आती है। तो प्रोबेबिलिटी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है बेस थ्योरम। तो भाई ये चैप्टर्स के हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट पोर्शन बता दिया, और मैं आपके साथ, RADHIKA CLASSES आपके साथ, Vishal sir आपके साथ, ये सारे टॉपिक्स के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हम आपको कराने वाले हैं पीवाईक्यूज के अंदर। तो फटाफट से उस चैनल को ज्वाइन कर लो और telegram चैनल को ज्वाइन करना ना भूलना, क्योंकि यार ये, ये जो पैटर्न अब हम लेके आ रहे हैं ना मैथ्स के लिए, मैथ्स के पीवाईक्यूज, जितने फिजिक्स के पीवाईक्यूज आपके लिए हेल्पफुल थे उससे ज्यादा हेल्पफुल आपके लिए मैथ्स के पीवाईक्यूज होंगे। और एक मैथ्स ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर फुल मार्क्स स्कोर करना, 80 आउट ऑफ 80 स्कोर करना कंपैरेटिवली इजी रहता है फिजिक्स और केमिस्ट्री से। तो भाई 80 आउट ऑफ 80 की तैयारी कर लो। अब आ रहे हैं मैथ्स के पीवाईक्यूज लेके, रात को 8:30 पे मिलेंगे आज लाइव, जहां पे डिस्कस करेंगे रिलेशन फंक्शन के क्वेश्चन। फटाफट से एक बार वीडियो को शेयर कर देना और हो सके तो लाइक कर देना, और वीडियो के जो मैथ्स की क्लास होने वाली है उसके अंदर लाइव मिलना। मिलते हैं जल्दी से लाइव क्लास में at 8:30 PM. Thank you so much.